वहां अगरतला समेत तेरह निकायों में मतदान हुए। TMC ने आरोप लगाया कि इन निकायों में वोटिंग के दौरान उसके प्रत्याशियों के साथ मारपीट हुई, जिसका विरोध करने के लिए वो अगरतला में पुलिस स्टेशन के बाहर धरना देने बैठ गए।
TMC का प्रतिनिधिमंडल पहुंचा है जो यहाँ बिल्कुल गेट पर बैठ गया है। विरोध प्रदर्शन की तस्वीरें देखिए।
TMC के लोग बहुत देर तक वहां बैठे रहे। पहले तो पुलिस ने उन्हें समझाया और जब उन्होंने उनकी नहीं सुनी तो उन्हें जबरदस्ती उठाकर बस में बैठा दिया गया। इससे पहले धरने पर बैठे TMC नेता चुनाव में हिंसा का आरोप लगाते हुए गुस्से में नजर आए।
और हमारा कैंडिडेट को इतना मारा, वो हॉस्पिटलाइज है कि बहुत सारे कैंडिडेट मार खाया।
लेकिन इन सभी आरोपों का त्रिपुरा के सीएम के पास एक ही जवाब था और वो ये कि उनमें कोई सच्चाई नहीं है।
आ, आप ही बोल रहे हो जो आरोप है तो आरोप से बात नहीं बनता।
एक तरफ मतदान हुआ तो दूसरी तरफ हिंसा का आरोप लगाते हुए TMC ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया और आरोप लगाया कि त्रिपुरा के निकाय चुनाव में बीजेपी और पुलिस हिंसा करवा रही, जिसके बाद सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि त्रिपुरा में केंद्रीय सशस्त्र बल यानी कि सीएपीएफ की दो कंपनियां भेजी जाएं जो पोलिंग बूथों की सुरक्षा करें। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने मतदान केंद्र और मतदान पेटियों की मतपेटियों की सुरक्षा समेत सुरक्षा के दूसरे इंतजाम सुनिश्चित करने के लिए डीजीपी और गृह सचिव को निर्देश दिया। साथ ही अदालत ने कहा कि सीसीटीवी नहीं होने की वजह से मीडिया को मतदान की रिपोर्टिंग करने की पूरी आजादी दी जाए। इस मामले पर अगली सुनवाई अगले हफ्ते होगी, लेकिन अदालत ने दो टूक कहा कि इमरजेंसी आने पर याचिकाकर्ता कोर्ट आ सकते हैं।